नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 36 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना कार्य कर रही हैं, आगे ग्रोथ के विषय में, प्रॉपर्टी के विषय में जानना चाहती है कि वो होंगे कि नहीं और आगे की जिंदगी कैसी रहेगी। इन सारे विषयों पर इनको जानना है तो निश्चिंत रहिए। इनके हथेली पर कुछ अद्भुत अवस्थाएँ मौजूद हैं जहाँ पर से ऐसे व्यक्ति जिंदगी पर तरक्की को करते ही करते हैं। अब कितने तरक्की को करते हैं वो और भी कुछ कंडीशंस को देख के बताया जाता है। तो आज की वीडियो में वही चीज समझाने का प्रयास करूँगा। और इनके सूर्य पर्वत पर प्रॉपर star sign बन रहा है, प्रॉपर star sign. इसके फल के विषय में भी जानकारी दूँगा और साथ ही साथ ऐसे लोग जिंदगी पर क्या क्या कर सकते हैं उसके विषय में भी बताऊँगा। तो वीडियो को स्पष्टता से समझना, अगर आपकी किसी के हथेली पर ऐसी अवस्था होगी तो आपकी जिंदगी पर भी तरक्की निश्चित होगी। तो बस एक एक करके चीजों को समझाया जाएगा। और कुछ नेगेटिव चीजें भी हैं, जैसे इनके शुक्र पे मोल फील सा हो रहा है, जहाँ पर से आज इसके साइड इफेक्ट को भी बताया जाएगा। हालाँकि इनके शुक्र पर जो मोल है विशेष प्रभावी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट इसके रिगार्डिंग आपके जिंदगी पर आते हैं और ये भी बेसिकली फेस कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं इस चीज को भी हम बताने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम नेगेटिव चीजों पर चलेंगे आप आज, फिर इनकी पॉजिटिव चीजों को देखेंगे, फिर इनके क्वेश्चंस पर चलेंगे, तीसरे इनके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपके हथेली को देखा जाएगा। तो आज नेगेटिव चीजों पर हम विचार करते हैं कि शुक्र पर्वत पर बनने वाला मोल आपको क्या फल देता है आपके जिंदगी पर और कितना खराब या कितना अच्छा। इस कंफ्यूजन्स में बहुत जातक रहते हैं कि मेरे शुक्र पे मोल बन गया, मेरी जिंदगी इतनी अच्छी हो जाएगी या इतनी बुरी हो जाएगी। ज़्यादातर केसेस में बुरी ही सोचते हैं लोग, लेकिन ठीक है, मैं भी यही कहता हूं कि प्रॉब्लम्स तो देती हैं शुक्र पे मोल बनता है तो। तो अब डिपेंड करता है कि वो मोल कितना फलित है, वो जानना भी अति आवश्यक है। अगर वो मोल फलित नहीं रहा तो इसके रिगार्डिंग आपके ज़िंदगी पर किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं देखने को मिलेंगे। साइड इफेक्ट आएँगे लेकिन नॉर्मल नॉर्मल आएँगे, पता भी नहीं चलेगा। अगर बिल्कुल भी ये शक सक्रिय अवस्था में नहीं रहा, निष्क्रिय अवस्था में रहा, तो फिर तो कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं आने। तो बस इसी पहलू पर आज हम विचार करेंगे, चीज़ों को समझाने का प्रयास करेंगे। तो पहले इनके नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे। चलिए, तो शुक्र पे मोल के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से देने का कोशिश करेंगे। अगर किसी के हथेली पर शुक्र पर्वत पे मोल बन रहा है और वो काफ़ी कंफ्यूजन्स में है, उनका ज़िंदगी परेशानी में चल रही है, पहले तो समझिए परेशानी क्या आती है।
देखिए, इनका जो मोल है ना, ये विशेष प्रभावी मुझे नहीं लग रहा है, ये थोड़ा लालिमा लिए हुए है और थोड़ा धूमिल अवस्था में भी है। हालांकि कुछ तो है, ये प्रॉब्लम्स तो करेगा, वो प्रॉब्लम्स क्या करेगा वो भी बताऊंगा। सब चीज़ का एक अलग-अलग नियम है, कानून है चीज़ों को देखने का, सबके अलग-अलग कंडीशंस होते हैं, उसी के एवज में चीज़ें ज़िंदगी पर घटित होती हैं। इस बात को तो आप मान के चलिए। तो शुक्र क्या देता है? सामाजिक सुख। शुक्र क्या देता है? दाम्पत्य जीवन का सुख। तो अगर किसी भी जातक के हथेली पर शुक्र पर्वत पर मोल बन रहा है तो किसी ना किसी प्रकार से सामाजिक अवहेलना और दाम्पत्य जीवन के सुख में कमी आ सकती है या प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं, नौबत बहुत ज्यादा भी बिगड़ सकती है। और शुक्र गुप्त परेशानी को दर्शाता है तो किसी ना किसी प्रकार की गुप्त परेशानी से ऐसे जातक पीड़ित रहते हैं। अब डिपेंड करता है कि कितना बढ़िया और कितना ताकतवर मोल आपके शुक्र पर्वत पर मौजूद है। जैसा इनके शुक्र पर्वत पर है, ये बिल्कुल भी प्रभावी नहीं है। आपको ये चीज़ जरूर समझ में आना चाहिए कि कैसा लाइन कैसा फल देता है, उसके टर्म एंड कंडीशंस अलग-अलग होते हैं। मान लो किसी के हथेली पर भाग्य रेखा तो है बहुत बहुत मोटी है, तो उनको बहुत अच्छा फल देखने को नहीं मिलेगा। किसी के हाथ पर बहुत पतली भाग्य रेखा है, लेकिन समय समय पर राहु रेखा ने बहुत कट किया है, तो उनको भी वैसा कोई बेहतर फल देखने को नहीं मिलेगा। तो बहुत सा चीज होता है जिससे हम चीजों को समझते हैं। तो धीरे धीरे आप हमारी वीडियोस को फॉलो करेंगे तो आप भी बहुत कुछ समझने लगेंगे, क्योंकि मैं समझाने पर बिलीव करता हूं कि जितना ज़्यादा अवेयरनेस फैलेगा उतने ज़्यादा लोग जागरूक होंगे अपने ज़िंदगी को लेके, और कुछ प्रयास वो अपने लिए भी कर पाएंगे और कुछ प्रयास हम तो आपके लिए कर ही रहे हैं। तो मोल, इनके हाथ पर मोल का विशेष साइड इफेक्ट नहीं रहता, फिर भी मैंने इनको कहा था कि प्रॉपर चेकअप आपका होना चाहिए, हेल्थ के केस में चेकअप होना चाहिए। और दूसरा, नॉर्मल वैवाहिक जीवन में परेशानी दिख रही है, हालांकि नॉर्मल ही रहती है इस केस में, बहुत ज़्यादा प्रभावी नहीं होती। और नॉर्मल में कुछ फाइनेंशियल इश्यूज को लेकर मुझे समस्याएं दिख रही थी, क्योंकि इस हथेली पर ना भाग्य रेखा बहुत सक्रिय नहीं है, और जिस आयु से उस आयु को भी दिखाने का हम प्रयास करेंगे। तो इस मोड़ के विषय में आप समझ गए। अब बात करते हैं कि इससे बचाव कैसे करें। देखो, इनके हाथ पर तो विशेष नहीं है, फिर भी मैं बचाव का एक रास्ता बताता हूं। हालांकि सब हथेली पर अलग-अलग कंडीशंस होते हैं, उसके अलग-अलग रेमेडीज होती हैं, लेकिन अगर किसी भी प्रकार का मोल आपके हाथ पर फील हो रहा है, चाहे वो शुक्र पर्वत पर हो, सूर्य पर्वत पर हो, बृहस्पति पर्वत पर हो, मंगल पर्वत पर हो, तो महादेव को जल देना यथाशीघ्र स्टार्ट करें और हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें, जिससे चीज़ें ठीक रहती है ज़िंदगी पर। ये पर्सनल एक्सपीरियंस के तहत मैं आपको बता रहा हूँ, कोई कहीं पर से भी ये बात बताने वाला नहीं मिलेगा। ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, कुछ इंसान हमारे पास आते हैं, कुछ हमारे प्रिय जन हमारे पास आते हैं जो हमें बहुत पसंद करते हैं, हमें बहुत सम्मान करते हैं, उनके अगर हथेली पर कुछ ऐसी अवस्था दिखती है, हमारे घर पर भी बहुत लोग आते हैं, तो कहीं ना कहीं मैं चीज़ों को इस तरह से बताने का प्रयास करता हूँ या कुछ ऐसे उपाय मैं देता हूँ, जैसा जो उपाय भी डिस्कशन कर रहा हूँ, पाम काम के हिसाब से होता है। पाम अगर आपका अलग है, अगर उस पर और भी कुछ खराब कंडीशंस बने हैं, तो हमें उस चीज़ का भी रेमेडी करना होता है, फिर जाके हम मोल का रेमेडी करते हैं। मान लिया जाए कि आपकी मोल तो है जो आपको एक एक्सपेक्ट से परेशानी दे रही है, उसके लिए मैंने कुछ उपाय दे दिया, लेकिन सडनली ज़िंदगी पर परेशानी बढ़ गई, तो हो सकता है कुछ राहु रेखा हो, हो सकता है भाग्य रेखा में तकलीफ हो, या हो सकता है जीवन रेखा में ही तकलीफ हो, या हो सकता है और भी कुछ प्लैनेट्स में वीकनेस हो। तो हम सिचुएशन के हिसाब से जो आपके हथेली में बता रही है, जिस अवस्था में हथेली आपकी है, उस अवस्था के हिसाब से उपाय देने का प्रयास करते हैं। जहां पर से इसलिए अलग-अलग हाथ के हिसाब से अलग-अलग होता है, इसलिए किसी एक उपाय पर आपको ये नहीं सोचना है, ना ये समझना है कि गुरुजी बताना नहीं चाहते। अगर मेरे हाथ में हो तो मैं ज़रूर बताऊंगा और ठीक भी कर दूंगा, लेकिन प्रयास तो आपको करना है और कंडीशंस बिना देखे उपाय बताना भी अनुचित है। आधी जानकारी हमेशा ही हानिकारक होती है, इसलिए किसी भी प्रकार से एक आधी जानकारी लेने का प्रयास ना करें तो उचित रहेगा। तो ये मोल समझ लिया, इसके लिए कुछ ये रेमेडीज मैंने आपको बताई, वो आप कर सकते हैं। बाकी किसी के हथेली पर अगर प्रभावी मोल है, अगर इफेक्टिव मोल है, तो उनकी ज़िंदगी पर तकलीफें बढ़ सकती हैं, सामाजिक, दाम्पत्य और गुप्त परेशानी के सेंस में। तो इमीडिएटली किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से संपर्क करने की आपको ज़रूरत है, अगर आपके हथेली पर ये चीज़ें फील हो रही हो तो। नहीं तो परेशानी ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो फिर कोई कुछ नहीं कर पाएगा आपके लिए। तो ये इनकी एक नेगेटिव अवस्था थी और कुछ भी कुछ थे, अगर मैं देख रहा हूं तो बता ही दूं। बृहस्पति में तकलीफ थी, जहां पर से वैवाहिक जीवन में परेशानी रहती है। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा का बिल्कुल भी साथ नहीं था, जहां से भाग्य का पूर्णतः साथ जातक को नहीं मिलता है। तो ये कुछ नेगेटिविटी थी। तीसरी कुछ सोचने के प्रॉब्लम्स है, जब भी आपकी हार्ट लाइन दो ब्रांच के साथ आगे चले और माइंड रेखा ऐसे करके नीचे सी आ जाए तो फिर समझना बड़ी सोचने की समस्या होती है ऐसे जातकों को। हालांकि इनकी माइंड रेखा में कुछ अलग सा ही बनावट हुआ है। पहले तो मुझे ये टूटा हुआ सा फील हो रहा था, लेकिन मैंने ठीक से देखा तो वो मुझे फीलिंग्स नहीं आई। तो ये माइंड रेखा एक ऐसे करके चली है, इधर से आ गई है और यहीं पर से एक ब्रांच आके जुड़ी है और एक और माइंड रेखा के ब्रांच ऐसे करके चले हैं। हालांकि ये थोड़ी सी टिपिकल कंडीशंस है और इसको अगर हम ठीक से देखें तो सेपरेटली करके अगर देखें तो दो माइंड रेखा ज़रूर है, जहां पर से इंसान तेज तर्राक होते हैं, लेकिन सोचने की ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ओवर थिंकिंग करते हैं, जिससे आपको परेशानी आ सकती है। तो ओवर थिंकिंग ना करें तो उचित रहेगा। तो ये कुछ नेगेटिव अवस्थाएं इनके हथेली पर थी। अभी कुछ पॉजिटिविटी को हम देखते हैं। देखिए पॉजिटिव अवस्थाओं के सेंस में बहुत सी चीज़ें आपके हथेली पर मौजूद हैं, जैसे बृहस्पति में बन रहा एक स्क्वायर। दूसरा भाग्य रेखा शुरुआती दौर से तो बिल्कुल भी सक्रिय नहीं थी, लेकिन छत्तीसवें के बाद भाग्य रेखा ने अच्छा खासा मोड़ आपकी जिंदगी पर लिया और ये बढ़िया है, ये भाग्य रेखा तो बढ़िया है, जहां से इंसान को फल मिलता ही मिलता है। और एक अच्छी सूर्य रेखा पे बन रहा है star sign, इसके भी फल जिंदगी पर आते हैं और एक से ज्यादा सूर्य रेखा।
और एक बुद्ध रेखा बन रही है, बिजनेस प्रॉस्पेक्ट से चीजें समझ में आ रही है। अब आप बोलोगे गुरुजी फलित क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि आपकी भाग्य रेखा बहुत सक्रिय आपके हाथ पर नहीं है, जहां से ये प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती ही करती है। इंसान को कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में समस्याएं आती ही आती हैं, इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है, ना संदेह रखने की आवश्यकता है। तो एक बुद्ध रेखा अच्छी आपके हाथ पर है, बाकी बुद्ध पे कई लाइन्स इंसान पैसे कमाते हैं। अब अब कुछ ही समय के बाद आपकी भाग्य रेखा का साथ आपको मिलना है, जहां पर से पैसे ही पैसे जिंदगी पर, पैसे ही पैसे। सारे पॉजिटिव चीजों को फल को बताया जाएगा, तो वीडियो पे जरूर से बनी रहना है आपको। अब क्वेश्चन से कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, घर मकान बना पाएंगे कि नहीं। देखो योग तो बन रहे हैं, लेकिन अगर इस योग को हम ठीक से निकालें ना, तो एक तो चालीसवें और पैंतालीसवें के बाद की है, तो लेट होगा, लेकिन घर आपका अवश्य ही बनेगा। और आगे क्वेश्चन था आगे की जिंदगी को लेके, तो देखिए बचपन से प्रोग्रेस लाइन थी तो अच्छी जिंदगी बीती आपकी, नो डाउट नो डाउट। और जहां पर से एक बाईसवें साल से कुछ एक राहु लाइन के कट्स थे, बाईस के बाद एक तकरीबन चौबीसवें में थे, उसके बाद जिंदगी ठीक ठाक ठीक ठाक चली। एक कट आपके जिंदगी पर अट्ठाईसवें साल के आयु में थे, उनतीसवें साल में एक तीस में प्रगति के योग थे, और फिर यहाँ पर से देख लो एक आपकी तैंतीस में प्रगति, फिर एक छत्तीस में प्रगति। एक दिक्कतें आपकी चालीसवें वर्ष में थी, एक बड़ी प्रगति आपके जिंदगी पर चौवालीसवें साल की आयु में थी। इसके पहले जिंदगी स्मूथ थी, कोई टेंशन नहीं। टेंशन तो बेसिकली रहेगी, लेकिन छत्तीस के बाद भाग्य रेखा सक्रिय हो रही है, तो टेंशन बहुत हद तक कम होगा। चौवालीसवें में एक बड़ी प्रगति, उसके बाद जीवन रेखा स्मूथ चली है, एक प्रगति आपकी देख लो, ये बावन में साठ में, ये छप्पन में, में ये बड़ी तरक्की आपकी बासठ में, और ये तकरीबन आपके चौंसठ में बड़ी तरक्की, और फिर आगे भी एक ट्रायंगल जहां पर से कुछ प्रॉपर्टी के योग को दर्शा रही है, और आगे भी एक फिशनुमा आकृति जो आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। हालांकि इस संदर्भ में जैसी आपकी मंगल रेखा भी आयु दीर्घायु रहती है, और अभी आने वाला समय आपके लिए बहुत बढ़िया है, विशेष तकलीफ तो मैं नहीं देख पा रहा हूं। अब तकलीफ को मन में सोचना है तो वो एक अलग बात है, प्रयास करिए, आगे सफलता मिलेगी। घर मकान बनाने के योग भी हैं, आकस्मिक धन लाभ आने के भी योग हैं। तो केतु पर्वत पे बन रहा आपका फिश साइन। तो ये थे इनके क्वेश्चंस। अभी इनके अतिरिक्त हम पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीजों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। ये आगे इनकी स्क्वायर स्पाम मध्य मेज के बाद सफलता को पाते हैं। जल्दी घबराने वाली पर्सनालिटी नहीं है, ना डरने वाली पर्सनालिटी है, हमेशा ही चीजों को समझ के करने की पर्सनालिटी है और बहुत ही तरीके से करने की पर्सनालिटी है। तो इंसान बहुत समझदार होते हैं, अपने जिंदगी को भी समझदारी के तहत जीते हैं। मूलतः सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है बृहस्पति को छोड़ के, जहां पर से साठ परसेंट राज्यों की फल की प्राप्ति। और जिंदगी अच्छी बीतती है, थोड़ी भागा दौड़ी मगजमारी जिंदगी पर रहती है, वो नॉर्मल है इस संदर्भ में। फिर देखिए गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की मूलतः दिक्कतें नहीं होती, कहीं ना कहीं से पैसे आ जाते हैं। अब देखो दिक्कत किसकी जिंदगी पर नहीं है, अगर आपके हाथ पर धन रेखा ही डिस्टर्ब है, भाग्य रेखा ही डिस्टर्ब है, तो दिक्कत तो आना तो लाजमी है, वो नॉर्मल है। लेकिन कहीं ना कहीं से कोई ना कोई जुगाड़ जरूर लग जाएगा, पैसे की आगमन जरूर से हो जाएगी।
अभी चलते हैं आपके थंब पर। स्ट्रांग व्यक्तित्व मतलब गजब का थंब है। ऐसे इंसान बहुत ताकतवर पर्सनैलिटी के होते हैं, बहुत स्ट्रांग व्यक्तित्व के होते हैं। अंदर से कभी कभार कमजोरी आ सकती है, लेकिन इच्छा शक्ति इतना बढ़िया ना, अगर आप कभी सोचो नहीं कि मेरे ज़िंदगी पर तकलीफ है तो आपको कभी तकलीफ नहीं होगी। सोचना बंद करिए कि आपको तकलीफ भी है। बाकी एक यवाकृति आपके तले पर मौजूद है, जहां पर से ऐसे इंसान को जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है कहीं ना कहीं से मिल जाती है। और कुछ लाइंस आपके तले पर है जो आपके डिजायर्स को दर्शाती हैं, और यहाँ पर से भी एक स्क्वायर सा आगे भी आपके कुछ दो लाइंस है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी डिजायरेबल पर्सनैलिटी के होते हैं। कुछ करना है तो बस करना है, और बड़ा सा थंब है, इंसान झुकने की पर्सनैलिटी नहीं होती। गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आता है और गजब की क्लैरिटी आपके अंदर चीज़ों को करने की, और झुकना तो बिल्कुल भी आपके डिक्शनरी में नहीं है। थंब वाकई काफ़ी अच्छा आपका, बहुत मज़ा आया देख के। बाकी स्ट्रांग आपकी समझदारी के लूप, जहाँ से ऐसे व्यक्ति काफ़ी समझदार होते हैं, अपने ज़िंदगी को समझदारी के तहत जीते हैं। और फिंगर पे कई लाइंस, दिल के बहुत अच्छे ईमानदार व्यक्ति हैं, किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा करना चाहा है और हमेशा ही करना चाहेंगी आप। बाकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति गजब की हिम्मत, हिम्मत तो बोल रहा है आप में, कभी घबराना नहीं है, कभी डरना नहीं है। ज़िंदगी के परेशानी को सही तरीके से सामना करना और परेशानी को सामना करके जीतना भी है, ये आपकी एक इनर मानसिकता है। बाकी बृहस्पति के फिंगर टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था अच्छी है, सन और सैटर्न का अटैचमेंट है, तो व्यक्ति नियमित रूप से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। फिंगर लंबी खड़ी है, क्रिएटिविटी बहुत शानदार, बुद्ध फिंगर भी लंबी है, गजब की क्रिएटिव पर्सन है आप। बाकी हल्की छोटी लग रही है, जहाँ से प्रारंभिक समय में डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स को दर्शाती हैं, और आपकी बुद्ध फिंगर हल्की टेंड कर रही है, जहां पर से इंसान की ये बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से भी कामयाबी को दर्शाती है। ऐसे जातक तेज तर्राक होते हैं, अपने मुकाम को हासिल करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं और तेजी वाला प्रयास करते हैं, स्मार्ट वर्क करते हैं, जहां पर से इनकी कामयाबी इनको अवश्य ही मिलती है। तो फिंगर के स्ट्रेंथ को देख के चीज़ों को समझा जा सकता है किसी के भी हथेली पर। अगर किसी व्यक्ति की फिंगर की स्ट्रेंथ जो है ना वो पतली हो, उनकी जो बनावट है वो बहुत पतली हो, बहुत ज़्यादा मोटी ना हो, तो ऐसे लोग बहुत ज्ञानी प्रवृत्ति के होते हैं, बहुत अच्छा दिमाग इनका चलता है, बहुत शार्प दिमाग चलता है। और जो इनके हथेली पर है तो ये बड़ी शार्प दिमाग की है। सारे ही लाइंस खड़े अवस्था में, सारे फिंगर खड़ी अवस्था में बिना किसी दोष के, जहां पर से व्यक्ति क्रिएटिव है और अपनी ज़िंदगी को सही तरीके से जीते हैं। फिर चलिए आपके आगे बृहस्पति की तरफ, अब प्लैनेट्स में चलते हैं हम। तो बृहस्पति में यहाँ से तकलीफ, शादी के बाद की भाग्योदय बहुत विलंब से होती है, साथ ही साथ परेशानियां बढ़ती हैं शादी के बाद, और यश की प्राप्ति में कमी, कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में तकलीफ है। बहुत मेहनत किया किसी भी कार्य को करने के लिए, लेकिन उसको मिलने में आपको बहुत समय लग जाता है। तो कार्य क्षेत्र का मतलब यही होता है। कभी कभार ज्ञान का अभाव हो सकता है, कुछ बातें ऐसे की जा सकती है, कुछ हरकतें ऐसे की जा सकती है जहां पर से आपको लोग अज्ञानी बोलने पर मजबूर हो जाए। तो ये एक साइड इफेक्ट है जहां पर से मैं इसका उपाय देने का आपको प्रयास करूंगा, जिससे आपकी ज़िंदगी ठीक ठाक रहेगी। कुछ धोखे के योग थे तो जो प्रारंभिक समय में आपको ज़रूर से मिले होंगे, और ये कुछ लाइंस थे जो कहीं ना कहीं आपके परोपकारी नेचर को तो दर्शाते ही दर्शाते हैं।
और तरक्की को भी दर्शाते हैं। ये परोपकार के लाइन्स है। इंसान परोपकार या दान दक्षिणा करने में इंटरेस्ट है। कुछ स्क्वायर सा आपका बन रहा है जहां पर से ऐसे इंसान आगे चल के कार्य क्षेत्र को जरूर से बढ़ा पाते हैं। कुछ स्क्वायर सा बन रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। और ये इसकी बृहस्पति के नेगेटिव चीजों को ये खत्म करने में पूर्णतः सहायक करेगी, पूर्णतः सहायक। फिर देखिए यहां से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, और ये कुछ भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, कुछ विदेश यात्रा के भी योग है, और बाकी भाग्य रेखा के ब्रांचेस लास्ट तक है, तो भाग्य का साथ तो मिलेगा, लास्ट में ही जाके मिलेगा, छत्तीस के बाद ही मिलेगा। और शुक्र भले आपकी थोड़ी डिस्टर्ब है तो प्रारंभिक समय बहुत स्ट्रगल्स, और बेसिकली शादी के बाद तो स्ट्रगल्स रहते ही रहते हैं। और लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया, इंसान बहुत तेज तर्राक समझदार किस्म के हैं। और ये चीज़ आपने समझ लिया, भाग्य रेखा तो लास्ट में है लेकिन प्रारंभिक समय में ही नहीं थी। ये एक बड़ी विडंबना, बड़ी समस्या हो गई। बाकी एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा आगे भी एक यहाँ से है, पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर ये सात, और कुछ आपके स्टार जैसे बने हुए हैं जहां पर से इंसान अपने एक्यूरेसी के लिए जाने जाते हैं। इनकी एक्यूरेसी इनकी कामयाबी का परिचय कराती है, इनकी एक्यूरेसी ही इनको ज़िंदगी पर आगे बढ़ाती है, इनकी ईमानदारी ही इनको आगे ले जाती है। तो ज़बरदस्त सूर्य पर बन रहा star sign, जहां पर से ऐसे इंसान कोई भी कार्य करेंगे इनको ख्याति ज़रूर मिलेगी। और एक से ज़्यादा सूर्य रेखा, मतलब ऐसे इंसान बहुत तेज तर्राक होते हैं, no doubt, no doubt. Sun Mercury गजब की आप में बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली, बुध पे खई लाइन से तो इंसान बहुत तेज तर्राक होते हैं, कहीं भी भेज दो पैसे कमा के ले आएंगे। और ये कुछ स्टार साथ ही साथ यहाँ पर से कुछ लाइंस भी आगे बढ़ रही है, ये भी देख लो। तो व्यक्ति की बुद्धि विवेक बहुत शानदार और इंटेलिजेंट गजब के। और यहाँ पर से कुछ लाइंस आपके फेट सूर्य रेखा के साथ बनी है, बढ़िया बनी है, जहां से इंसान बहुत टैलेंटेड होते हैं, extreme talented, no doubt. Sun Mercury बहुत अच्छा बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप। और स्ट्रांग आपकी मंगल, दोनों मंगल बड़ी गजब की, पराक्रमी हद से ज्यादा पराक्रम जिंदगी को जीतते हैं और जीत ही लेते हैं, क्योंकि इनका पराक्रम बहुत जबरदस्त है, एक्सट्रीम जबरदस्त पराक्रम है आपका। और कुछ आपके धोखे के योग थे जो कि प्रारंभिक समय में थी, हालांकि इसके विशेष तकलीफ नहीं आते। और मंगल अच्छा है तो लॉजिकल है, दीर्घायु है, नो डाउट। फिर देखिए यहाँ पर से कुछ लाइन्स है तो कुछ इमोशनल दबाव रहा है, हालांकि आप काफ़ी इमोशनल रही हैं, ओवर थिंक कर रही हैं, तो देखो ओवर थिंक मत करो। विष्णु योग का फॉर्मेशन है, कुछ इरिटेशंस के लाइन भी है, व्यक्ति इरिटेट होते हैं। बाकी कुछ ट्राइंगल्स भी मौजूद है जहां पर से ये इसकी नेगेटिविटी को दूर सी कर रही है। और माइंड रेखा अच्छी है इनकी, अगर मैच कर गई है, मिल गई है तो बहुत अच्छी है। जहां से व्यक्ति बहुत तेज तराक, बहुत तेज तराक, दोहरी माइंड रेखा हाथ पर क्या ही चाहिए, क्या ही चाहिए आपको, दोहरी माइंड रेखा। और इस पर तो कंप्लीट ट्रायंगल, यहां भी एक ट्रायंगल, दिमाग के बहुत तेज तर्राक, नो डाउट। छत्तीस के बाद अच्छी भाग्य रेखा आगे चल के चल रही है। फिलहाल अभी इसमें थोड़ा और ताकत आना बाकी आएगा तो बहुत मजा। और बाकी यहाँ पर से कुछ आपके ट्रायंगल्स बने हैं तो इसके नेगेटिविटी को दूर सी कर रही हैं। और ये भी एक माइंड रेखा के ब्रांचेस हैं जो कहीं ना कहीं दोनों एक दूसरे से मिले ही चुका है, मान के चल लो आप। तो माइंड रेखा हार्ट लाइन बढ़िया है, कोई विशेष दबाव में दे, नहीं देख पा रहा हूं, लेकिन बाल को खाल निकालने की आदत आप में बहुत जबरदस्त है, बाल की खाल निकालने की।
चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी, पैसे की दिक्कतें नहीं होंगी, पर्सनैलिटी अच्छी रहती है। और यहाँ पर से आपकी भाग्य रेखा बिल्कुल भी नहीं थी, ये तो आपकी माइंड रेखा है, मस्तिष्क रेखा है। बाकी शुरुआती दौर से हल्की हल्की थी भी, लेकिन उसके बाद तो बिल्कुल भी नहीं थी। ये सब यात्रा के लाइन्स है। और आगे ये प्रोग्रेस तक के लाइन्स है, बेसिकली छत्तीस के बाद से भाग्य रेखा सक्रिय रूप से हमें दिख रही है और फिर यह ज़िंदगी का लास्ट तक है। बाकी मैं उपाय दूंगा। और ये कुछ लाइंस जो है ना थोड़ा गुस्सैल प्रवृत्ति का आपको बनाती है। और बुद्ध रेखा भी अच्छी बन रही है, लेकिन थोड़ा इसमें और क्लैरिटी चाहिए, तभी इसके बहुत ही तगड़े फल मिलेंगे, नहीं तो इसके फल अच्छे नहीं मिलते हैं। क्योंकि आपके हाथ पर बुद्ध रेखा है, आप हमेशा उसको देख के परेशान रहोगे कि मेरे हाथ पर तो बुद्ध रेखा है लेकिन मुझे फल क्यों नहीं मिल रहा। तो यही रीज़न है, जब तक ये फलित रूप से आपके हथेली पर नहीं मुझे दिखेगा, बहुत स्ट्रेंथ वाला नहीं दिखेगा, तब तक इसके फल का किसी भी प्रकार का गणना नहीं किया जाएगा। और शुक्र आपकी बढ़िया है, पति पक्ष से धन लाभ और मनी मैनेजमेंट के बहुत ही बढ़िया योग, बहुत गजब। शुक्र से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, कपड़ों का, बुटीक का, आर्टिफिशियल ज्वेलरी का आपको बहुत बेनिफिट। कुछ आपके स्ट्रेस के लाइन थे जो प्रारंभिक समय से थे, बाकी ये कुछ लाइंस आपके अच्छे लाइंस में मैं काउंट करता हूं इसको, ये शुक्र के नेगेटिविटी को दूर करने में पूर्णतः सहायक है। और यहाँ पर से प्रॉपर लग्जरी का सुख वो अभी नहीं, कुछ दिन के बाद आपको जरूर मिलेगा। शुक्र मीडियम में ठीक ठाक है, जिंदगी अच्छी ही बीतती है, लग्जरी का सुख आपको मिलता है। मंगल अच्छा, ओवर पराक्रमी मंगल रेखा गजब, जीवन रेखा गजब, आयु दीर्घायु कुछ एक स्टार सा बन रहा है, तो प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग जिंदगी पर सुख मिलेगा। यहाँ पर से भी एक स्क्वायर सा बन रहा है। और आगे कुछ टेंशन के लाइन व्यक्ति बहुत सोचते हैं, बट मंगल रेखा स्पष्ट है, आयु दीर्घायु है, आयु को लेकर विशेष टिप्पणी करनी भी नहीं चाहिए और मैं तो करता भी नहीं। भाग्य रेखा का साथ आपके छत्तीस के बाद मिल रहा है, यही एक परेशानी का सबक रहा जिसके रिगार्डिंग आपको चीजें थोड़ी विपरीत जिंदगी पर देखने को मिली होंगी। बाकी मंगल अच्छा ओवर पराक्रमी है, ये जितने लाइन्स है ना सारे आपको थोड़ा टेंशन वाला नेचर प्रदान कर रही है। टेंशन मत लीजिए, मंगल अच्छा है, पराक्रम अच्छा है, चीजों को समझने की क्षमता अच्छी है। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।